नमस्कार दूस्तो साल 2023 का पहला चंदर ग्रहन 5 मैं को लगनी जा रहा है पंचंग के अनुसार वैसाक महा की पूर्णिमा तिथी को बुद्ध पूर्णिमा के दिन साल 2023 का पहला चंदर ग्रहन लगनी जा रहा है जो की कई मायनों में खास होनी वाला है साल का पहला चंद्रग्रहन 5 माई को रातरी 8 बज़ कर 46 मिनट से शुरू होगा और यह है रातरी 1 बज़ कर 2 मिनट पर समाप्ध होगा गरत्वी के सूर्य और चंद्रमा के बीच में आने से चंद्रग्रहन लगता है चंदर ग्रहन हमेशा ही पूर्णीमा तिथी पर लगता है इसे लेकर पूराणी कथा प्रचलित है कि पूर्णीमा के दिन जब राहु केतु चंदरमा को निकलने का प्रियास करते हैं तो चंदर ग्रहन लगता है चंदर ग्रहन के 9 घंटे पहले सू तक लग जाता है जिसे धार्मिक और जोतिसी नजरे से असुब माना जाता है इसलिए चंदर ग्रहन के दुरान कुछ कामों को करना वर्जित माना जाता है लेकिन कुछ ऐसे भी काम होते हैं जिने चंदर ग्रहन के दुरान करना दुस्तों बेहद जरूरी और सुब दुस्तों माना जाता है सबसे पहले आपको बता दें चंदर ग्रहन कहां कहां दिखाई देने वाला है तो ये ग्रहन पूर्वी अमेरिका, यूरोप, अफरीका, ऐसिया, आस्टेलिया के कुछ हिस्से में दिखाई देने वाला है चंदर ग्रहन की बात करें तो भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए सूता काल भी मानने नहीं होगा लेकिन दोस्तों कुछ नियम काईदे आपको जरूर मानने चाहिएं ताकि आप सभी सेप रहें ग्रहन के दोरान कोई भी सुबकार ने ना करें ग्रहन के दोरान गरववती इस्त्री, बच्चे, व्रद व्यक्ती और छोटे बच्चे घर के अंदर रहें गरववती महिला केसी भी काटने, पेटने, जलाने और नुकीली वस्तु बिलकुल भी हाथ में ना ले वहें ग्रहन के दोरान मंदिरों के पट भी बंद रखने चाहिएं तो बहुती बड़ी ख़वर पांच माई को ये ग्रहन लगने जा रहा है अभी कुछ दिन पहले ही सूरी ग्रेंड लगा है